नमस्कार, माई डियर फ्रेंड्स, मेरे प्रीय जनो, ABC यानि आजे भांबी चैनल में आप सब का बहुत स्वागत है। आज हम एक ऐसी विशे पर बात करना चाह रहे हैं, मारकेश की उपर, जिस पर अक्सर बात नहीं होती, लेकिन इसका डर या खौफ बना रहता है। अक्सर आपने सुना होगा, कि आपसे बूले जाता है, कि आपकी कुंडली में मारकेश चल रहा है, और उसके नाम पर बहुत सारी पूजाएं हो जाती हैं, उपाएं हो जाते हैं, और जबकि मारकेश क्या है, क्या नहीं है, इस पर कभी विचार नहीं किया गया। तो आज हम आपके साथ ये विचार करने का एक नया कारिक्रम और प्रयास दोनों कर रहे हैं हमें उम्मीद है ये विश्य आपको बहुत पसंद आएगा दरसल इस तरह की विश्यों में बातें नहीं होती अक्सर जो हम बातें करते हैं कि हमारा बीटा कब होगा बेटा होगा तो वो इतना बड़ा आद्मी कैसे बनेगा ये सारी बातें उचित हैं लेकिन जीवन का कटू सत्य है कि जो भी प्रत्वी जन्व लेता है उसकी मृत्यू संभव है होती ही है अवश्यम भावी होती है तो ये भी एक विश्य है और इसके नाम पर काफी अनरगल बातें होती रहती हैं मेरे ऐसा भी मनना है कितना लोगों को साड़े साती ये शनी ने नहीं डराया पूरे समाजकी में बात कर रहा हूं ना ही मंगल ने डराया मंगल दूश ने डराया और ना ही पित्र दूश या राहू राहू दूश काल सब दूश इस सबने इतना कभी नी डराया जिटना कि इसने डराया कि आप गुल लिवי׵ी मारकेश है उसके नाम पर लेके बहुत सारा दराया जाता है ग्रूवी और यह क्रोग्राम है हम कुछ नहीं जानते कल क्या होगा मैं भी नहीं जानता और कोई नहीं जानता ऐसा नहीं कि मैं अकेला नहीं जानता कोई भी नहीं जानता तो यह रहसे है और इस रहसे को जानने का जो एक माध्यम है वो जोतिश है तो आज हम बात कर रहे हैं मारकेश की उसके लिए हमने त देखे होंगे यह तो आप देख लीजेगा हमारे चैनल वे अलड़ी चल रहे हैं हम बात कर रहे हैं करक लगन की वृष्चिक लगन की और मील लगन की कैंसर की, स्कॉर्पियो की और पाइसेस की तीन लगन की बात कर रहे हैं और मारकेश या राजियोग दोनों ही लगन से ही देखे जाते हैं चंद्र लगन से नहीं उसकी मदद कई बार ली जाती है वो अलग सिचुएशन्स हैं लेकिन 99% हम लोग यहीं से देखते हैं ऐसा ही विधिविदान है तो जो हमारे मारकेश होते हैं उसमें से जो सबसे पहला मारकेश होता है ऐसा बोलते हैं सब्तमेश है लौड अव सेवन्थ और दूसरा बोलते हैं लौड अव सेकेंड फिर लौड अएट्थ और लौड अव थर्ड तो दूतियेश, तृतियेश, तो हम उसको मार्केश मानते हैं मार्केश से जो हमारी मृत्व का कारन है हृ haba B coule और इसमें कभी हमने विचार नहीं किया ना ही कोई हम से के हम पूछने राता है कि हम वो बच्चा जो पेदा हो रहा हो कब मरेगा ऐसा नहीं पूछे जाता हम मृत्तियों को छुपा के भी रखते हैं और ये कटू सकते है जिसमें बात तो होना चाहिए हर जगें बात होती है धर्म में बात होती है मेडिकल साइंस में बात होती है, हाला कि डरते भी हैं लोग बात भी करते हैं, मेरे को लगता है बात तो करना चाहिए, तो यहां पर जो पहला मारकेश है, नमबर वन, सब लगनों के लिए एक ही सूतर है, तो यहां पर हम बात कर रहे हैं, लॉड़ अव सेकेंड की, हम लॉड़ अव सेकेंड की बात करते हैं, तो जब करक लगन है, जो साब देख रहे हैं, करक लगन की कुडली जो है, उससे जो सेकेंड हाउस है, उसकी जो राशी बनेगी, वह बनेगी सिंग, तो सिंग राशी जो है, उसको अस्वामी है सूर्य, लियो को अस्वामी सूर्य ह और कर्ख लगन का जो स्वामी है वो चंद्रमा है सूर्य और चंद्रमा में एक मित्रता है और जो भी चंद्रमा है वो सूर्य के कारण ही है यह हम सब जानते हैं तो दोनों परम मित्र हैं दोनों का पूरा संबंध है और इस दोनों के मिलान से ही प्रत्वी पर्ष रस्थी चलती है तो ये मारक नहीं हो सकता कर्क लगन के लिए मारक नहीं हो सकता हलां कि ये चार प्रकार के मारकों में एक मारक ये भी है तिस मारक को रूल आउट करना पड़ेगा This cannot be the killer बहुत विश्वम इस्थितियों की में येस हो सकता है उसके लिए फिर हमको सब्जेक्टिव होना पड़ेगा कुंडली देखनी पड़ेगी सूरी की नक्षातर देखने पड़ेगे किस से दरस्ट है किसने इफेक्ट किया वो अलग इस्थितिय है बाई ये लाज नहीं 90% अब हम दूसरे लगदी की बात करते है वरिश्चिक की वरिश्चिक जो हमारा लगदी है स्कॉर्पियो उसका स्वामी है मंगल और जो सेकंड हाउसे महापर उसका स्वामी है महराशी है धनू और उसका स्वामी है गुरू गुरू जो है वरिश्चिक लगदी के लिए Lord of Second भी है Lord of Fifth भी है उसको बहुत बड़ा कारक बना जाता है वरिश्चिक लगदी के लिए और ये इसके साथ ही मंगल लगनेश्च का बड़ा भारी मित्र है दोनों कमिले से उच्छ कोटी के राजियोग बनते हैं, तो इसमें धनू राजशी का जो स्वामी है, गुरू या ब्रसपती, वो मारक नहीं हो सकता, हाला कि इस सेकंड हाउस को मारक माना जाता है, तो ये मारक नहीं है, इसको भी हम 90% रूल आउट कर सकते हैं, अब हम बात करते हैं, मीन लग का जो स्वामी है, आप सब जानते हैं, वो है ब्रसपती या गुरू, और वहाँ पर जो सेकंड राशी है, वो पढ़ती है, एरीज या वेश, उसका स्वामी मंगल है, गुरू और मंगल में यहां भी मित्रता है, और मंगल यहां पर योग का रख है, जैसे स्कॉर्पियो मे मंगल रस्पती योग का रख था, ऐसे ही गुरू की राशी में मंगल उने है योग का रख है, वो थे के वीमित्रत भाव के स्वामी को हम मारके श्मानते हैं, तो अगर एक और बात समयने हैं, जरूरी हैं, यह ग्रह ही हमको मारेगा, सारे नहीं मारेंगे, और ग्रहे ऑफ् मारकेश का एक मतलब ये भी होता है असोविदा क्रियेट करना हेल्थ-ॡ्रिलिटिड समस्य पैदा करना या धन-सम्बंदी समस्य है पैदा करना अपमान किसी स्थ Adm जिट करना इसको मारकेश का जो भै है तो यह धार मारकेश के दशा है इस तरह के e-wails आते हैं फोन आते हैं और बहुत तरह से लोग अपना डर व्यक्ट करते हैं तो हमको लगा कि एक ऐसा प्रोग्रम करना चाहिए जिस पर बारा लगनों के उपर विस्तार से शर्चा हो और जो मारकेशन की बात हो और जो मारकेश इस कुडली में इस लगन में न लौर्डव 2nd मार्किश होता है कई जगा होता भी है, ऐसा नहीं मुलता कि नहीं होता है लेकिन इन तीन लगणों में नहीं हैं, यह point है तो यहां पर नहीं है, अब हम बात करते हैं, दूसरा मार्किश है जो कहते हैं काफी विकट है, मेन मारकेश है, उस लॉडव सेवन्थ है, सेवन्थ जो लगन से आपके लगन से जो सेवन्थ हाउस है, वो आपकी बिल्कुल आपोजिट है, अगर हम टेकनिकली बात करें, तो लगन शुरू होता है जिरो डिग्री से, जिरो से तीस तक, और जिरो उसका मैन पॉइंट है, एकसा स्थी उसका एगजिट पॉइंट है, लगन का, तो जो चीज एकसा से डिग्री पर है, क्योंकि तीन सो साथ डिग्री का तो पूरा प्रहमान है, तीन साथ डिग्री से हम गढ़ना करते हैं, तो उसका कोई मतलप होना चाहिए हमने बोल क्यों है और किसारे का मार्केश है अगर हम इसको यह बोले जो मार्केश का जो हम मुगल समझते हैं तो इसका मतलब एसा ग्रहा है जो हमारी मृत्यू का करण हो तो मैं ऐसा बोलूँगा कि कोई भी सेवन्थ हाउस, कोई भी लगन हो, इस तरीके से मारकेश नहीं हो सकता, कि वरना तो शादियां होनी सकती थी, इधर शादी हुई नहीं हो, सेवन्थ हाउस अपलेट हुआ नहीं, मृत्ती हो गई, तो ये मारकेश नहीं हो वा, लेकिन फिर इसको मारकेश बोला क्यों गया, ये एक मुद्दा है, क्यों बोला गया, इस पर ज़रा विचार करतें, सेवन्थ हाउस का मतलब आपकी स्पाउस, इस्तरी है तो पुरुष, पुरुष है तो इस्तरी, आपकी भार्या, पती-पती, पती-पतनी जो भी जैसा पुरुष है तो पतनी, इस्तरी है तो पती, तो सेवन्थ हाउस अपोजिट है, हम भी समझते हैं, जब इस्तरी पुरुष की शादी होती है, में वोमेंगे की डोना अपोजिट ने हर तरीके से देखने में सुनने में समझने में विचार में उनका पूरा फिसिकल और मेंटल पूरा अस्तित्व अलग अलग है और इन दोनों से ही जीवन की गाड़ी चलती है तो जब एक लड़की की शादी होती है तो वो एक नए बाहौल में आती है लड़का रहता तो अपने घर में ही है पैतरिक घर में ही रहता है बाई अलाच वो हमको लगता है कि लड़की तो बदल गई यहां आके दूसरे परिवार में आ गई लड़का वैसा ही है ऐसा नहीं है दोनों के ही व्यक्तित्तु में सबसे पहला मनो वैज्यनिक परिवर्तन आता है psychological परिवर्तन आता है क्योंकि शादी के बाद आपका जो सोच, विचार, रहन सहन, खान पान आपके विचार में मर्श आप एक ऐसे आदमी से विचार में मर्श करने शादी के बाद जिससे आदमी से आपने इस तरह से विचार नहीं किया था और इस तरह से आप निकट में उस व्यक्ति के नहीं आये थे आप अपने परिवार में उस तरह से किसी के निकट नहीं आते, ऐसे ही लड़की अपने परिवार में उस तरह से निकट किसी के नहीं आती, तो एक दम से दोनों ही लड़के और लड़की में, पुरोष और इस्तरी में, दोनों में एक सटल रूप से और बहुत एपरेंट की वैसी रही है तो पहला परिवर्तन यह होता है और दूसरा जैसे वो यूनियन और बढ़ती ही आगे दूसरा जो परिवर्तन होगा वो जेनेटिक होगा जीन्स के लेवल परिवर्तन होगा पूरा डी एने बदलना शुरू हो जाएगा और आपका सेलूलर परिवर्तन होता है, सेल्स के लेवल पर होता है, हमारी बॉडी में ट्रिलियन्स और ट्रिलियन्स सेल हैं, करों, अर्बों, खरों, इतने सेल हैं, और विज्ञान का ऐसा मनना है, कि हर टिशू का अपना ब्रेन है, अपना मस्टिश्क है, सिरफ यही मस्टिश्क नहीं है, जो सोच रहा है, हर टिशू सोच रहा है, इसलिए एक टिशू से दूसरा जीवन क्रियेट हो जाता है, उसका एक अपना पूरा जनेटिक कोड में कोडिंग है वहाँ पर तो हर कोडिंग का एक अलग अर्थ होता है अगर ऐसा ना होता तो फिर हम आम खाने के बाद मनुश्य नहीं रहते कुछ और हो जाते बनल जाते क्यों जीन का जीन को अपना मालूम है कि हमको क्या करना है तो ज गहरे में दोनों में परवर्तन होता है एक दूसरा परवर्तन है तो आप कह सकते हैं न आप लड़का वैसा रहा न लड़की वैसी रही जो पती-पत्नी बन गए हैं तीसरा मोटा-मोटा परवर्तन जो होता है वो chemical changes होते हैं क्योंकि जब दो इस्तरी पूरुष मिलेंगे तो उनके fluid का भी आदान-परदान होगा तो वहां से जो generations आएंगी जो बच्चे पैदा होंगे वो ना तो ऐसा कह सकते हैं कि लड़के के पूरे खांदान से उनका पूरा संबंद है 100% ना ही पत्नी के से हैं तो दोनों का जो mutation होता है उसके बाद एक अलग दुनिया मारक का पॉइंट करता है क्योंकि आप वैसे नहीं रहे मैं जब इस तरह के program करता हूं तो हो सकता है कि नहीं लोगों के मन में ऐसा हो कि मैं philosophy कर रहा हूं मैं दर्शन की बात कर रहा हूं मैं जोतिश की बात नहीं करता हूं ऐसा हो सकता है कुछ लोगों का मन हो सकता है लेकि अगर गहरे में आप सोचेंगे तो जीवन दर्शन तो है ही जीवन दर्शन से दूर नहीं हो सकता और जब जीवन दर्शन से दूर होगा फिलोसफी से दूर होगा तो वो जीवन का महत्व खतम हो जाएगा तो जीवन दर्शन के पास होगा और जीवन मिस्ट्री के पास होगा, तब हम जीवन को समझ पाएंगे, तो जीवन एक मिस्ट्री है, ये पूरा ब्रह्मान्ट एक मिस्टीरियस है, ये एक मिस्ट्री है, जो जो इसको डिमिस्टिफाई करना है, मैं इस प्रत्वी में क्यों आया, मैं क्यों आता रहता हूं, मे एक ऐसे माहौल में रहता हूँ जो मैं ना चाहते हुए भी रहता हूँ और मेरे उसे चाहत का बहुत कम लेना देना है तो जीवन एक मिस्ट्री है यह फिलस्फिनीत और क्या है बाकी तो हम कमाते हैं आगे बढ़ते हैं जीवन में लेकिन जीवन के कुछ सत्ते हैं और जो अर्थ है बहुत गहरे में ईश्वर की जोती जोत धन ईश जोतिश का सीधा सर्थ है तो ईश्वर की जोतिश अगर हमने नहीं जानी तो फिर जोतिश हमने अधूरा जाना क्योंकि जोतिश विज्ञान भी है बहुत गहरे में आध्यात्म भी है इसलिए जोतिश का जो आ केश की और जो हमारे लगन हैं तीन लगन के हम बात कर रहे हैं एक है कर्क यानि कैंसर दूसरा वरिश्चिक यानि स्कॉर्पियो और तीसरा मीन यानि पाइसेस अभी तक हमने सेवन्थ हाउस और सेकेंड हाउस की बात की विस्तार से की अब हम देखतें कि जो थर्ड हाउस हैं इन सब के उनकी हिस्ति क्या है अगर हम बात करें कर्क लगन की तो जो थर्ड हाउस हुआ वो हुआ महाराशी हुई नंबर छे और राशी है कन्या उसका स्वामी है बुद्ध और थर्ड हाउस को मार्किश मानते हैं, ज्योतिश का सूत्र है, कि इन चार में से कोई न कोई मार्किश है, उन्त में जब भी जीवन में यग रहे, नेगेटिविली एक्टिव होंगे, तब हमारे जीवन का उन्त होता है, लेकिन एक बात और बता दूँ, जीवन की एक अपन है बच्चे को अब पैदा हुआ है उसकी आयूश है तो उस मारक से दिक्कत हो सकते है थोड़ी बात लेकिन उससे मृत्यू का कोई संब्द नहीं है अब यहां पर तृतिया हाउस का जो स्वामी है करकलगन के लिए वो है बुद्ध और चंद्रमा में मित्रता नहीं है और बिइंग लॉड़ अफ थार्ड हाउस मरकुरी इसे मारकेश और एकिलर तो दोनों सूत्र यहां पर लगे कि एक तो बुद्ध तीसरे घर का स्वामी है जहां पर कन्या राशी पढ़ती है और सेकंडली लगनेश जो यहां पर लॉड़ा लगना मून है उसके साथ बुद्ध का कोई तारतम में नहीं है तो यहां पर बुद्ध डिस्टर्ब कर सकता है और दशा में अगर ना भी मारे मैं जैसा बोला आय एक तो पहला मृत्यू है जिसका हम फिजिकल मृत्यू के हम बात करें इसको रूल आट कर रहें लेकिन अगर जो किसी आदमी को फानेशिल क्राइसिस होता है बड़ा भारी एक अमीरी से गरेब ही किया जाए तो यह भी एक तरह की मृत्यू है इसको बोलते है आर्थिक मृत हो वो ठीक ना होता हो तो यह भी मृत्य तो लिकस्ट है तो ऐसे तो अलग बात है लेकिन जहां हम मार्किश समझते हैं बोलते हैं उसका जो बेसिकर्थ होता है वो होता है फिजिकल मृत्यू हो तो हम बात कर रहे हैं करक लगन की तो करक लगन में अगर बुद्ध की हो या buddh active हो या buddh negative हो तो यह एक markish है इसको हम rule out नहीं कर सकते तो यह markish हुआ जबकि seventh का Lord और second का Lord markish नहीं हुआ अब हम लेते हैं वरश्टिक लगणी या सकॉर्पी लगणी वहाँ पर जो third house है जैसे आप देख भी रहें वो जो राशी है वहाँ पर दस नमबर की राशी है और उसका स्वामी है शनी केप्रिकौन राशी है उसका स्वामी शनी है तो शनी यहाँ पर मारकेश हुआ और दो कारण से हुआ फर्स सेटन being the lord of third house and सेटन is not comfortable with the lord of लगना that is Mars तो दोनों तरीके से मंगल और शनी की कोई बहुत ज़्यादा परस पर मित्रता नहीं है बलकि दुश्मनी है और secondly जो हम बुलें की third का lord है तो दोनों एंगल यहाँ पर complete होते हैं तो third house का lord शनी मार्केश हो सकता है पहला मार्केश अब हम बात करते हैं मीन लगन यानि पाईसेज लगन की मीन लगन से जो तीसरा भाव हुआ तीसरा नंबर वहाँ पर वरश राशी ये टॉर्स राशी पढ़ती है उसका स्वामी है शुक्र तो शुक्र और गुरु में बहुत ज़्यादा दोस्ती नहीं है तो हम ऐसा कह सकते हैं कि ये जो है ये भी मार्केश हुआ दो नहीं हुए थे इन तीनों लगन में हम देखा second house नहीं हुआ था और seventh house नहीं हुआ था लेकिन ये बाकी तीनों मार्केश की category में आते हैं अब हम बात करते हैं जो चौथा मार्केश है इन लगनों से उसका क्या angle बैठता है जब हम बात करते हैं कर्क लगन की तो वहां से जो अस्ट्रम हाउस है उसका जो स्वामी है Lord of Eighth महाराशी पड़ेगी 11 नंबर की आप देख वे सकते हैं और वो शनी की राशी है चंद्रमा और शनी में बहुत तालमिल नहीं है वलकि एनिमिटी है तो यहां पर जो Eighth house का Lord A. शनी मार्केश का रोल अदा कर सकता है बाकी नहीं है यह कर सकता है अब अगली अगला साइन देखते हैं अगला लगन देखते हैं देट इस Scorpio या वरशिक वहां पर जो अस्टम भाव है उसकी राशी पड़ती है तीन नंबर की आपके स्क्रीन पे भी है और तीन नंबर जो है वो बुद्ध का है मिथन राशी है उसका स्वामे बुद्ध है तो यहां कह सकते हैं कि लगनेश मंगल और अस्टमेश बुद्ध में तालमेल नहीं है और बुद्ध यहां मारक का रोल कर सकता है करेगा नहीं करेगा यह दिखना पड़ेगा क्योंकि यहां पर बुद्ध जो है लॉड आउ इलेवन्थ भी है तो यह भी सूत्र हैं लगाने पड़ते हैं तो यहां पर पहला मारक केश शनी होगा ना कि बुद्ध बुद्ध ऑप्स्टिकल क्रियेट करने वाला होगा हम मारकовать को जुड़ते हैं ना की मृत्यू से लेकिन जो समाज में भय ब्यापत है वो म्रत्यू से है जर्णासा बच्छे को बीमारी हो जाए तो लोग बोलते हैं मारकिश की acquaintedश है जर्णासी एक्सिडिंट हो जाए तो बोलते हैंких मारकिश की तश्शा है परण में चल रहा है, उसका इलाज कोई नहीं कर रहा है, यह वड़ी दरभागी की बात है, अब हम बात करते हैं, तो हमने तीनो चारो मारकेश की बात की, लगन से, कौन-कौन से मारकेश हैं, उन सब की बात की, एक और मारकेश मनते हैं, जिसको मैं तो नहीं मनता, ऐसा बोलत होता है एकादशेश एकादश भाव का स्वामी वो भी मारकेश होता है उसकी पर्ताल करते हैं जानने का प्रयास करते हैं करक लगन से जो एकादशेश है वो है शुक्र विर्ष राशी बड़ी है वहाँ पर विर्ष राशी का स्वामी जो है वो वीने से शुक्र है करक राशी है उसको स्वामी है चंदरवा और 11 राशी जो है उसका स्वामी है शुक्र इन दोनों में बहुत ज्यादा सम्मनिजिस नहीं है लेकिन 11th का Lord मारकेश होता है यह मुझे बहुत गरहा नहीं है मुझे एक्सेप्टेड नहीं है क्योंकि इसका आधार यह है कि मैंने बहुत सारी कुंडलियां देखी है तो यह मारकेश नहीं होता आपस्ट्रिकल तो कर सकता है वैसे भी आपने सुना होगा अगर कोई ग्रहे एक अरदश भाव में है तो वो आदमी को बारे नियारे कर देता है उसकी फानेशन इस्तिती बह महनत से पैसा आता है और 11th house से जो पैसा आता है वो कम महनत के बिना महनत के आता है ऐसा कहते हैं तो इस तरह का भाव मार देगा बात जमती नहीं हाँ दिक्कतें बैदा कर सकता है अमो के स्थितियों यह आप इतनों से लॉस कर सकते हैं भाई बहनों से आप कोई चीटिंग ह नहीं देखी अब हम बात करते हैं वर्षिक लगन की स्कॉर्पी लगन की वहां पर जो 11th house है वो है कन्य राशी बढ़ती है बुद्ध उसका स्वामी है यहां बुद्ध उच्चुका बजाता है तो बुद्ध भी यहां मारकेश नहीं होता बाईय लाज नहीं होता हाँ दि उनके रॉंग इंफुलेंस से आपको लॉसेज हो सकते हैं आप गलत डिसीशन ले सकते हैं आप गलत बातें बूल सकते हैं अपने लिए खुद संकट मूल ले सकते हैं यह बातें समझ में आती हैं लेकि फिजिकल डेथ नॉट पासिवल बाई एनलाज नो अब हम बात करते ह मीन लगन की जो मीन लगन हो तो 11th का जो लॉड है वो है मकर राशी है और मकर राशी का जो स्वामी है कैप्रिकॉन का वो शनी है तो जैसा मैंने पहले बोला कि गुरू के साथ शनी डिक्कत तो है लेकिन death inflicting होगा ये doubtful है मुझे तो पक का doubt है मैं नहीं मानता और अगर आपक का मीन लगन हो 11th में शनी हो तो धन की वर्था तो जाए क्योंकि कुरूर ग्रहे एका दश्वाव में जाके बहुत धन देते हैं मान देते हैं सम्मान देते हैं और देखा भी है हमने तो वहाँ पर शनी अपने घर में होके आपकी इस्तिती को बहतर करने वाला है ना कि मारक मारकेश बोल देते हैं इसलिए हमको मारकेश से डर भी लगता है हमारे को मारकेश की शायद परिवहाशा बदल नी पड़ेगी और जो रिश्यों ने हमको समसिखाया वह उनका गाइडलाइन से हैं वह पांस-पांच हजार साल पहले इतने दूर दरस्टी थे उन्होंने उस गाइडलाइन से हमको बताया अब उसके उपर हमको इस समय में जिस योग में हम रहते हैं उस योग में अपना interpretation करना पड़ेगा नए तरह का interpretation करना पड़ेगा अगर योतिश विज्ञान है हम तो विज्ञान मानते हैं तो विज्ञान में नित नए परिवर्तन होते रहना चाहिए हमको अपने thinking pattern में एक changes लाना चाहिए ये भी रिशियों का ही वचन है कि देश काल और पात्र या देश काल और इस्तितियां परिस्तियां से भी भविश्य बदल जाता है तो देश तो वह है भारत वर्ष है लेकिन काल तो वह नहीं है और हम पात्र भी वह नहीं है पर प्रमुज में आएगा अभी हमने बात की हमने बात की तीन लगन की बात की इसमें देखा जब हमने बात की कर्क स्कॉर्पियो वुर्षिक और पाइसेज की तो कर्क का जो सेकंड भाव है जिसको मारकिश मानते हैं वहाँ पर सिंग राशी है तो सिंग राशी का स्वामी है सूर्य चंद्रमा और सूर्य में दोस्ती है इसलिए वो मारकिश नहीं हो सकता और वृष्षिक राशी में लगन में जो सेकंड भाव है वहां राशी है धनू की उसका स्वामी है गुरू मंगल और गुरू मिलके योग बनाते हैं राज्योग बनाते हैं तो सेकंड हाउस यहां पर भी मारकिश नहीं होता इसी तरीके से पाइसेज में या मीन राशी में जहां का स्वामी गुरू है उसका जो सेकंड भाव है उसका स्वामी है मंगल तो यहां पर भी दोनों मित्रवत हैं तो वो मारकेश नहीं है सेवन्थ हाउस किसी में भी मारकेश नहीं होता, इस पिर हमने विस्तार से इस अभी चर्चा की ये मारकेश नहीं है, थर्ड और एड्थ कोछ इस्तियों में हैं, इलेवन्थ मारकेश नहीं होता, तो हमारी कोशिश रहती है इस कारिक्रम के अंदरगत की हम उन मुद्दों को उठाएं, उन सब्जेक्ट्स में एक बात करें, जिन पर अभी तक बात ही नहीं हुई, हम कत्राते हैं, बात नहीं करते, मारकेश की बात करो, तो मारकेश के नाम पे व्यापार तो बहुत होता है, भाई तो बहुत पहलाए जाता है, लेकिन विस्तार से बात नहीं होती, तो मेरा विचार रहता है, कि जो भी लोग आप हमसे जुड़े हुएं, मैरे प्रिये जन, मैं प्रिये जन बोलता हूं, मेरे को क्यों कि मैंने बोला, मुझे दर्शो को बोलना तो पसंदी नहीं है, म मैं आपको अपने से जुदा नहीं मानता, अलग नहीं मानता, और हम और आप एक ही हैं, बहुत पर धन्यवाद देखते रहें, ABC यानि अजय भामभी चैनल झाल